हाय एवरीवन, फिर से हमारे एक नए ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। सो दोस्तों, इसके पहले आप जो देखे थे ब्लॉग, वो दीपावली त्यौहार का, लक्ष्मी पूजा का त्यौहार का था। तो अब ये हमने बताया था कि अब छठ पूजा का तैयारी किया जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ छठ पूजा का तैयारी चल रहा है। ऊपर में रोलेक्स लगाया जा रहा है। ये नदी घाट तक लगाया जा लगाया गया है। उधर नदी नदी है, वहाँ तक लगा दिया गया है। और आप देख सकते हैं कि देखिए इस प्रकार से, ये देखिए यहाँ से ये फ्रंट है दोस्तों, और यहाँ से इन करना है। ये मेन गेट है जो कि यहाँ से जाना है नदी घाट के ओर। और इधर से गांव है, इधर इधर से आने का रास्ता है और इधर जाने के लिए नदी घाट इधर ही पड़ता है। तो इस यहीं पे मेन गेट फ्रंट बनाया गया है, आप देख सकते हैं। तो अभी हम लोग जा रहे हैं घर, और फिर घर से साउंड जो है उसे लेकर आएंगे और सेट करेंगे। चलते हैं।
सो दोस्तों, आप देख रहे हैं कि यहाँ से शाम का जो अर्घ अर्घ होता है वो शाम का बेला में अर्घ देने के लिए सभी व्रत छठ प्रेमियों, सभी व्रतधारी ये घर से निकल चुके हैं। और अब शाम हो, हो, हो रहा है तो जल्द सूर्य डूबते हुए सूर्य को अर्घ दिया जाता है। तो सूर्य डूबने से पहले नदी घाट पर जाकर के डूबते हुए सूर्य को अर्घ देंगे ये सभी। और बहुत ही अच्छे ढंग से एक कतार में कतार बना कर के आगे आगे डीजे और उसके पीछे सभी व्रतधारी जितने भी हैं वो सभी जाते हैं और बहुत ही अच्छा लगता है। ये बिहार, झारखंड, यूपी का सबसे महत्वपूर्ण कहें तो ये पर्व मनाया जाता है। बहुत ही सुंदर तरीके से ये पर्व मनाया जाता है। तीन तीन से चार दिनों का ये पर्व होता है और बहुत ही मन में एक उल्लास होता है कि छठ पूजा के को लेकर, और बहुत अच्छा लगता है देखने में, मनमोहक होता है। वाकई में इसका जो रंग ढंग होता है वो गजब होता है दोस्तों, क्या बतावें। ये माने तो हर त्यौहार में से सर्वश्रेष्ठ त्यौहार माना जाता है इसे। और ये देखिए, ये नदी घाट पे पहुंच चुके हैं और यहाँ पे नारियल फल जो भी आप इच्छा अनुसार यहाँ पे आप बांट सकते हैं, वितरण कर सकते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं, यहाँ वितरण किया जा रहा है नारियल फल लोगों के द्वारा, पब्लिक के द्वारा यहाँ वितरण किया जा रहा है। देख सकते हैं आप इस वीडियो में। और सारे एक कतार में आगे बढ़ रहे हैं और वितरण भी हो किया जा रहा है यहाँ पे, देख सकते हैं। ये फोटोशूट ये शायद डीजे के ऊपर से लिया गया है।
आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है देखने में। और ये नीचे बगल में नदी घाट है, उस यहाँ से लेने के बाद नदी घाट की ओर बढ़ रहे हैं आगे। देख सकते हैं आप, बहुत ही अच्छा, बहुत ही प्यारा दृश्य देखने को मिलता है। सबसे सुंदर दृश्य माने तो chatpuja का ही हमें लगता है, देखने में मस्त लगता है, बहुत अच्छा लगता है। खूबसूरती का नज़ारा ही कुछ अलग होता है दोस्तों। ये महापर्व सबसे सर्वश्रेष्ठ, इसीलिए महापर्व महापर्व इसे माना गया है छठ पर्व को। देख सकते हैं कितना अच्छा लगता है देखने में। वाकई में दोस्तों, ये इसका जो नज़ारा होता है तीन चार दिनों का, वो वाकई में लाजवाब होता है, गजब होता है, बहुत ही अच्छा लगता है देखने में। तो देखते रहिए। इस पर्व को दोस्तों बहुत ही भक्ति भाव, श्रद्धा भाव, प्रेम से इसे मनाया जाता है। यही एक पर्व है जिसमें ना कोई हुड़दंग होता है, ना कोई लड़ाई झगड़ा, ना कोई और चीज़ गलत चीज़ होते हैं। यही एक ऐसा पर्व है जो बहुत ही शांतिपूर्ण से मनाया जाता है। इसमें ना कोई मीटिंग बैठाया जाता है शांतिपूर्ण की, ना कोई और कुछ कार्रवाई किया जाता है। यही एक ऐसा पर्व है जिसे शांतिपूर्वक मनाया जाता है। इसमें अगर डीजे सेटअप भी आप चला रहे हैं दोस्तों तो ये बहुत ही शांति ढंग से बजाया जाता है यहाँ पे इस पर्व में। और पर्व के मुताबिक माने तो और पर्व में बहुत ही लड़ाई तक हो जाता है, बहुत ही आगे तक, बहुत ही गलत तरीके से और पर्व मनाए जाते हैं। पर ये पर्व बहुत ही शांति ढंग से, बहुत ही शांति से मनाया जाता है। इसमें ना कोई लड़ाई, ना कोई और झगड़ा, बहुत ही भाव प्रेम से, श्रद्धा भक्ति से इसे मनाया जाता है दोस्तों। सर्वश्रेष्ठ पर्व यही, इसीलिए इसे सर्वश्रेष्ठ पर्व कहा गया है। तो देख सकते हैं ये नदी घाट है और कुछ नज़ारा नदी घाट का इस प्रकार से है दोस्तों। और बहुत ही अच्छा, बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है। छठ माता की कृपा बने रहे हर वर्ष, इस वर्ष के भांति हर वर्ष इसी प्रकार से छठ मनाया जाए। छठ माता से यही हम लोगों को कृपा है कि इसी प्रकार से हर वर्ष मनाया जाए। कृपा छठ माता बनाए रखें हम लोगों के ऊपर कि ज़िंदगी जब तक हो तब तक हम इस पर्व को मनाते रहें शांतिपूर्ण।
और ये देख रहे हैं। सो दोस्तों, आप देख रहे हैं कि यही हम लोगों का नदी घाट है। और देखिए, ये सभी व्रतधारी जितने भी हैं, वो नदी घाट पे जा रहे हैं और यहीं पे अर्घ दिया जाएगा छठ माता का, सूर्य का, सूर्य देव का। और देखिए, ये अभी सब स्नान कर रहे हैं और स्नान करने के बाद जो भी हिंदू रीति रिवाज विधि विधान होते हैं, पूजा अर्चना अर्घ देने का, वो पूरा करेंगे। और इधर शाम का सूर्य अस्त होने वाला ही है। देखिए सभी यहाँ सूर्य पे, सूर्य भगवान को आप देख ही रहे हैं कि सूर्यास्त होने वाला है। और देखिए कुछ नज़ारा इस प्रकार से नदी घाट का है दोस्तों। वाकई में बहुत खूबसूरत नज़ारा है और बहुत ही लाजवाब नज़ारा है। एक कतार में यहाँ पे लोगों का अर्घ देने का जो कार्य है वो चल रहा है। बहुत ही सुंदर तरीके से शांति पूर्वक अर्घ दिया जाता है। देखिए यहाँ पे और ये आप देख रहे हैं ये हमारे पंचायत के मुखिया जी हैं और ये सुबह का अर्घ हो, जो होता है वो सुबह का अर्घ दे करके वापस आ रहे हैं। और ये नोडिहा झुरांग के हैं और ये देखिए ये नोडिहा झुरांग का जो छठ व्रती जो थे वो हैं। और अभी इसके पहले जो देख रहे थे वो कुमिया तरीके थे, तो ये नोडिहा झुरांग के हैं। पंचायत एक ही पड़ता है। तो यहाँ भी बहुत ही शांतिपूर्वक धूमधाम से मनाया गया। और ये एंट्री गेट जो पहले आप देखे थे वही ये मुखिया जी के थ्रू ये लगाया गया था। और ये कुमारी सुधा मुखिया जी और इधर समाज सेवी सुरेंद्र प्रसाद जी हैं और इन्हीं के द्वारा ये छठ त्योहार के उपलक्ष्य में ये काम कराया गया था।
सो दोस्तों, अब ये छठ पर्व भी अब समाप्त हो गया। आज सुबह का अर्घ जो था वो समाप्त हो गया। तो सारा जो ये लगा हुआ था इसमें, ये मुखिया जी के तरफ से लगाया गया था, कुमारी सुधा मुखिया जी के तरफ से। तो ये खोल, खोला जा रहा है और इसे खोल करके हम लोग घर को लेके जाएंगे। अब chatpuja भी, छठ महापर्व ये समाप्त हुआ। तो वीडियो में आप अगर हमारे नए हैं तो शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। तो देखिए थोड़ा सा बचा है, खुल गया है सारा, पर थोड़ा सा रहा है तो इसे भी खोल रहे हैं हम लोग। तो वीडियो में बने के रहने के लिए शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलते हैं आगे।